Hello traders, welcome to Alice Blue. मैं हूं दीपेन गोगोई और आज हम बात करेंगे zinc pivot point support and resistance, market trend and market range and zinc market में क्या पैटर्न फॉर्म हो रहा है और जिंक क्या होने वाला है, आज उसका ऊपर बात करेंगे। सो ये फर्स्ट डेली चार्ट, तो उसमें डेली चार्ट में हम पहले pivot point देख ले। तो pivot point है 195.72, first resistance line 197.64, second resistance 201.07 and the third 202.99, first support 192.29, second support 190.37 and third 198.97। So इसमें देख सकते हैं डेली चार्ट जो मैंने पहले रेजिस्टेंस लाइन और सपोर्टिंग लाइन डाला था, तो एग्जैक्टली वही है। तो यहाँ पे आप एक बात देख सकते हैं, मार्केट जो जिंक का प्राइस है वो 4 आवर में, क्योंकि हमको पहले 4 आवर में देखना है, तो मार्केट एक रेंज में चल रहा है अराउंड 198 टू 193 इस रेंज में। तो अब एक बात देख सकते हैं 193 रेंज बार बार उसको तोड़ने का कोशिश कर रहा है। जैसे फर्स्ट अटेम्प्ट किया था यहाँ पे, सेकेंड अटेम्प्ट, थर्ड अटेम्प्ट या फोर्थ अटेम्प्ट कर रहा है और एक शेप बन रहा है यहाँ पे। देखने के लिए लगता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न, देखने के लिए नहीं, इसको बोलते हैं head and shoulder pattern forming हो रहा है। तो अभी भी हमें कंफर्म नहीं हुआ ये। अगर ये नेक लाइन, इसको बोलते हैं नेक लाइन, जो मैंने जहाँ पे एक रेजिस्टेंस सॉरी सपोर्ट लाइन डाल के रखा हूँ उसको बोलता है नेक लाइन। तो अराउंड 193.60। तो आपको पहले देखना है मार्केट तो अप ट्रेंड में है, तो अप ट्रेंड अराउंड 204, तो मैंने शायद 2 हफ्ता पहले बताया था आपको। तो ये एक 204 में एक रेजिस्टेंस लाइन बना के रखा हुआ था, तो एग्जैक्टली वहाँ पे गया, तो उसका बाद मार्केट नीचे आ गया। तो फर्स्ट सपोर्टिंग लाइन तोड़ दिया, तो नेक्स्ट सपोर्टिंग लाइन में एक बिग सपोर्ट बना, तो फिर से मार्केट थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट दिया, जो हायर हाई नहीं बनाया, तो फिर से मार्केट नीचे आया। तो मुझे लगता है इसमें लोअर लो बना सकता है। तो इसमें कहाँ तक आने का चांसेस है 193 और सॉरी 190.33 नेक्स्ट रेजिस्टेंस लाइन और सॉरी सपोर्टिंग लाइन, क्योंकि यह सपोर्टिंग लाइन क्यों बना के दिया हुआ है मैंने यहाँ पे। अब अगर देखेंगे तो थोड़ा वीकली में हमें जाना पड़ेगा, तो कहाँ पे दिया हुआ है मैंने, यहाँ पे देख सकते हैं एक वीकली रेजिस्टेंस लाइन बना के रखा हुआ है मैंने यहाँ पे सपोर्टिंग लाइन। तो इसको तोड़ने का बार बार कोशिश कर रहा है। तो अगर हम 4 आवर में देख सकते हैं तो ये पहले लोअर पॉइंट को मैंने दिया, ठीक है। तो आपको अगर मार्केट में एंट्री करना है तो कैसे करना है, तो ये जो पैटर्न फॉर्म होता है इसका मतलब क्या रहता है, क्योंकि पैटर्न ने हमें एक इंडिकेशन करता है क्या मार्केट क्या होने वाला है। तो क्योंकि यहाँ पे जो बायर आता है फिर से बायर लूजर होके फिर से नीचे आता है, तो यहाँ पे जो फिक्स बायर है तो ये लेवल तक ही है। तो अगर इसको थोड़ा तोड़ देगा तो मतलब क्या है, जो बायर था उसको ऑटोमेटिकली वो बायर सेलर में आने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो अगर इसको तोड़ देगा तो इसमें आप सेल में जा सकता है। तो अगर हमने 5 मिनट 15 मिनट में देख सकता है यहाँ पे, क्योंकि इसको तोड़ने का कोशिश कर रहा है, जो ओपनिंग हुआ तो नियर रेजिस्टेंस सपोर्टिंग लाइन में ही हुआ। तो आप एक बात कंफर्म करना चाहिए पहले, तो बाय और सेल लेने से पहले, तो इसको इसका नीचे अगर कैंडल ओपन क्लोज हो गया, ठीक है, तो उसमें आप सेल जा सकता है। तो नहीं तो ये थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट भी दे सकता है, लेकिन इसलिए आपको थोड़ा होल्ड करना चाहिए और बिना इंडिकेशन से आप मार्केट में एंटर मत कीजिए, कोई पोजीशन लेना जरूरी नहीं है यहाँ पे। तो इसलिए जब मार्केट थोड़ा बहुत करेक्शन कर भी सकता है, यहाँ से फिर से करेक्शन करने के लिए ऊपर से होके फिर नीचे आने का चांसेस करेगा और साथ में इसको ब्रेकआउट करेगा तो तब आ सकता है। तो स्टॉस्टिक और CCI भी ऊपर जाके फिर से जीरो लेवल क्रॉस करके सेल का सिग्नल दे सकता है, तो आप एंट्री कर सकते हैं, राइट। तो इसलिए आप, और एक बात यहाँ पे है, आप बाय, क्योंकि हम एक्चुअली कहाँ पे बाय एंट्री करता है, क्योंकि ये सपोर्टिंग लेवल में, राइट, if confirmation दिए तो यहाँ पे एक बात यह है कि बाय लेना बहुत रिस्क होना चाहिए, हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि इसको ज़्यादा तोड़ने का कोशिश कर रहा है और बार बार अगर तोड़ना कोशिश कर सकता है तो मुझे लगता है कभी तोड़ने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो इसलिए सेल में जाना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम अगर 15 मिनट या 5 मिनट में देखें तो ये डाउन ट्रेंड में है, राइट। तो ये डाउन ट्रेंड में है, तो डाउन ट्रेंड में ये रेजिस्टेंस सपोर्टिंग लाइन में है, तो इसलिए उसको तोड़ने जब तक नहीं तोड़ा तब तक होल्ड करना चाहिए, right. So I hope you enjoy this video. If you like this video, please like and subscribe. Thanks for watching.